नमस्कार दोस्तों इस वक्त एक बहुत बड़ी खबर आ रही है ICICI Bank की पूर्व CEO और MD रही चंदा कोचर जो हैं उनको सशर्थ जमानत मिल गई है जमानत उनको किस मामने मिली है वो मैं आपको बताता हूँ दरसल उन पर आरोप है कि उन्होंने VideoCon Electronics Limited को कर्ज देने के बदले घूस ली है और उनके पती को ये घूस मिली थी 2009 का ये पूरा मामला है और खबर यही थी कि उन्होंने उनकी समिती की अध्यक्ष ती वो जिस समिती ने VideoCon International Electronics Limited को 300 करोड रुपए की कर्ज की मनजूरी देती थी और उसके बाद बदले में क्या लिया था बदले में अगले ही दिन 8 सितंबर 2009 को लगबग 64 करोड रुपए NRPL को हस्तांतरिक किये थे VideoCon ने और NRPL के जो मालिक हैं वो हैं दीपक कोचर चंदा कोचर के पती तो सबकी मिली भेकत इसमें सामने आई थी और इस पर आरोप लगा था चंदा कोचर पर तो चंदा कोचर के खलाफ ये मामले के सुनवाई अदालत में फिलाल चल रही है PMLA कोर्ट में फिलाल सुनवाई चल रही है और इसी दौरान खबर आई है कि उनको सशर्थ जमानत मिल गई है पांच लाख रुपए के बॉन और साते साथ बिना आनुमती विदेश यात्रा न करने की ये दो शर्ते हैं जिनके साथ चंदा कोचर को जमानत मिली है